સુરતમાં આવેલા ભાજપના કેન્દ્રીય મંત્રી ગિરિરાજસિંહે congress પર પ્રહાર કરવાની સાથે અજમેર દરગાહના સર્વે અંગે નિવેદન આપ્યું હતું કે અને કહ્યું હતું કે જો દેશના પ્રથમ પીએમ સરદાર પટેલ હોત તો સર્વે માટે અરજી આપવી પડે નહીં. સુરતમાં આવેલા કેન્દ્રીય મંત્રી ગિરિરાજસિંહે નિવેદન કર્યું હતું અને કહ્યું હતું કે રાહુલ ગાંધી, પ્રિયંકા ગાંધી કે સોનિયા ગાંધી આખા ખાનદાન સામે દેશ કે ભારતીય જનતા પાર્ટીને કોઈ ચેલેન્જ નથી. અજમેરમાં દરગાહના સર્વેને લઈ નિવેદન આપતા કહ્યું હતું કે નહેરુ દેશમાં પ્રથમ પીએમ હતા. જો સરદાર પટેલ પહેલા પીએમ હોત તો આજે કોઈને કોર્ટમાં જઈને સર્વે માટે અરજી આપવી પડત નહીં. આવી મસ્જિદોને પહેલાથી જ હટાવી દેવી હોત તો આ ન થવું જોઈએ. કોર્ટે સર્વેનો આદેશ આપ્યો છે. અજમેર સરકાર કોર્ટે સર્વેનો આદેશ આપ્યો છે તો કોને સમસ્યા છે? રાજકીય ટુકડે ટુકડે ગેંગ રાજકારણ કરે છે કે આજે ઝારખંડમાં હેમંત સોરેને પદ ગ્રહણ કર્યું છે? હું પૂછવા માંગુ છું કે ઈવીએમ ત્યાં બરાબર હતું કે નહીં? જ્યારે હારે ત્યારે ઈવીએમ અને જીતે ત્યારે ઈવીએમ નહીં, તે કેવું? આ ટુકડે ટુકડે ગેંગ હાર સ્વીકારી રહી નથી. મહારાષ્ટ્રના ગઠબંધનમાં કોઈ મતભેદ નથી અને રાત સુધીમાં મહારાષ્ટ્રના સીએમનું નામ નક્કી થશે. મહારાષ્ટ્રમાં ભાજપના જ મુખ્યમંત્રી બનશે. તો બાંગ્લાદેશ બાબતે ભારત સરકાર આપત્તિ દર્જ કરી છે અને પશ્ચિમ બંગાળમાં રાહુલ ગાંધીએ ટુકડે ટુકડે ગેમ કેમ આ બાબતે કંઈ નથી બોલતી તે એક સવાલ છે તેમ પણ કહ્યું હતું.
कोई मतभेद नहीं, आज रात तक तय हो जाएगा, नाम तय है, तय हो जाएगा।
फडणवीस जी फडणवीस जी
मैं आधिकारिक तौर पे कह नहीं सकता, लेकिन ये जरूर कहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री।
सर आखिरी सवाल, बांग्लादेश की स्थिति को लेकर क्या कहेंगे? हिंदुओं की दयनीय, तो वहां की स्थिति और हिंदुओं की स्थिति को लेकर केंद्र सरकार किस तरीके से पहल करना चाहिए?
आज जब बांग्लादेश की स्थिति हुआ है तो मुझे बाबा साहेब अंबेडकर के भारत विभाजन के किताब में उन्होंने लिखा था, उन्होंने नेहरू को कहा था कि टोटल पॉपुलेशन को ट्रांसफर करो पाकिस्तान, अगर नहीं करोगे तो भारत में सामाजिक समरसता नहीं बनेगी। आज उसी का then है कि बांग्लादेश पहले पाकिस्तान में हिंदू समाप्त हुए, अब बांग्लादेश में हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा है और ऐसा अत्याचार शायद दुनिया में कहीं नहीं होगा। बहु बेटियों का इज्जत, मंदिरों को तोड़ना, लोगों की हत्या कर देना, धर्म गुरुओं को चिन्मयानंद को गिरफ्तार कर लेना, भारत सरकार ने कड़ी आपत्ति दर्ज की है और ऐसी आपत्ति दर्ज की है कि हम तो आपत्ति भी दर्ज किए। बंगाल में, त्रिपुरा में हमारे लोग विरोध, उनके विरोध में खड़े भी हुए, लेकिन rahulgandhi और टुकड़े टुकड़े गैंग की जुबान हिंदुओं पे हो रहे अत्याचार पे क्यों नहीं हो रहा है, ये पूछ रहा है भारत का हिंदू समाज कि आखिर क्यों नहीं। क्या आपने अपने आप को वोट के साथ साथ हवाला दे दिया है, हवालात कर दिया है, अपने को मुसलमानों के हवाले कर दिया है कि आप बोल नहीं सकते एक शब्द। ये दुर्भाग्यपूर्ण है। लिए क्या चैलेंज होगा? ये rahulgandhi जाने, प्रियंका गांधी जाने, पूरे सोनिया गांधी, पूरे खानदान रहे, उससे भारतीय जनता पार्टी को कोई चैलेंज नहीं, न देश को चैलेंज है न पार्टी को चैलेंज है। मेरी प्रतिक्रिया वही है जो नेचुरल है। दुर्भाग्य रहा इस देश का कि नेहरू देश के प्रथम प्रधानमंत्री रहे। अगर सरदार पटेल होते तो आज किसी को कोर्ट में जाकर के सर्वे के लिए अर्जी नहीं देना पड़ता। ये तुष्टिकरण के नीति के कारण नेहरू ने पूरे झंझट लगाने का काम किया। अगर ऐसे मस्जिदों को पहले ही हटा दिए गए होते तो ये होता नहीं, लेकिन किसी ने अर्जी डाली कोर्ट में, कोर्ट ने आदेश दिया सर्वे का, तो ये कानून को जो नहीं मानने वाले हैं वही संभल की घटना फिर से घट यहाँ भी चाहते हैं कि अजमेर में भी हो। अजमेर अगर सरकार को कोर्ट ने दिया है आदेश सर्वे करने के लिए, तो किसको दिक्कत है, क्यों दिक्कत है? कुछ लोग, राजनीतिक लोग, टुकड़े टुकड़े गैंग, वो कह रहे हैं दरगाह और ये गुरुद्वारा, गुरुद्वारा कहां से आ गया? अफवाह फैलाने का काम क्यों करते हैं? गुरुद्वारा तो भारत के हिंदुओं को बचाने का काम किया था मुगलों के समय, ये दुर्भाग्य रहा। दूसरा मेरा है, आज झारखंड में हेमंत सोरेन ने ओथ लिया, सभी लोग गए थे। मैं पूछना चाहता हूं, क्या ईवीएम वहां ठीक था ना?
जब जीत जाओ तो मीठा मीठा गट गट तीता तीता थू थू, ये अब भ्रम फैलाना नहीं चलेगा। congress विपक्ष महाराष्ट्र में विश्वसनीयता गिरी है, जिसके कारण वहां हार हुई। जब हारो तब ईवीएम, और कुछ दिन पहले पार्लियामेंट जीत गए तो हाउस में आके डंका पीट रहे थे राहुल, मैंने हरा दिया, मैंने हरा दिया, तो वहां ईवीएम ठीक था। ये लोग अपनी हार को नहीं स्वीकार रहे हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग को महाराष्ट्र की हार को स्वीकारना चाहिए।
सर, आप महाराष्ट्र की बात, bjp का या शिवसेना का?
आप bjp का वो तो आपने देखा होगा कि एकनाथ शिंदे जी ने यह स्पष्ट कर दिया, और जो हमारा गठबंधन है जिसमें अजीत पवार हैं, एकनाथ शिंदे हैं, भारतीय जनता पार्टी है, उसमें कहीं कोई मतभेद नहीं है। दल के अंदर भी कभी-कभी होता है, हम नहीं हम, ये गठबंधन के अंदर कोई मतभेद नहीं। आज रात तक।